अगर आपका भी कोई अकाउंट है और आपके मन में एक सवाल जरूर रहता होगा कि मान लीजिए हम कितने टाइम तक अगर अपने अकाउंट को इस्तेमाल नहीं करते हैं तो हमारा जो अकाउंट है वो बंद हो जाएगा। तो देखिए, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका किसी भी बैंक में कोई भी अकाउंट हो, चाहे नॉर्मल अकाउंट हो, सेविंग अकाउंट हो, प्रधानमंत्री वाला जो जीरो वाला खाता है वो हो, करंट अकाउंट हो, किसी भी तरीके का कोई भी खाता हो, अगर आप उस खाते को कितने टाइम तक इस्तेमाल नहीं करेंगे जिससे कि आपका जो खाता है वो यहाँ पे बंद हो जाता है। इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी देने वाला हूं, सो प्लीज आप इस वीडियो में बने रहिए, जिससे कि आपके जो भी डाउट्स हैं, आपके मन में जो सवाल चल रहे हैं, वो इस वीडियो को देखने के बाद आपको ज़्यादा सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। देखिए, आरबीआई की नई गाइडलाइन के अनुसार मैं आपको बता दूं, अगर आप अपने खाते को, कोई सा भी आपका खाता हो, अगर आप दो साल तक उसको इस्तेमाल नहीं करते हैं, कहने का मतलब यह है कि आप उसमें कोई भी ट्रांजैक्शंस नहीं करते हैं, गवर्नमेंट का पैसा छोड़ करके, डीबीटी, पीएम किसान का, आवास का, या कोई भी गवर्नमेंट जो पैसा डालती है उस पैसे के अलावा अगर आपने कोई भी लेन देन नहीं किया है उस खाते में, तो बैंक आपके खाते को दो साल तक अगर आप इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपके खाते को फ्रीज कर देगा, यानी कि टेम्परेरी उसमें जो है उसको फ्रीज कर देगा। उससे होगा क्या कि आप उस खाते को फिर इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, ना ही एटीएम कर पाएंगे, ना ही यूपीआई कर पाएंगे, आप किसी तरीके का कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपनी बैंक में जाना पड़ेगा, वहां पे आपको फिर से अपनी जो केवाईसी है वो आपको करानी पड़ेगी। जैसे ही आपकी केवाईसी हो जाएगी आप फिर से अपने खाते को इस्तेमाल कर पाएंगे। अब होगा क्या, कई लोग ऐसे हैं जिनके खाते में पैसे नहीं रहते हैं, जैसे कि प्राइवेट बैंक है, एक्सिस बैंक हो गई, आईसीआईसीआई बैंक हो गई, बड़ी-बड़ी बैंक हो गई, एचडीएफसी हो गई। अगर आप उनके खाते को मेंटेन नहीं करेंगे तो हो सकता है दो साल में आपका जो खाता है वो बिना मेंटेन किए हुए पाँच हजार, दस हजार, बीस हजार रुपये माइनस में हो चुके होंगे। तो आरबीआई के जो नई गाइडलाइन है उसके अनुसार अगर आपका खाता माइनस में हो गया है तो आपको कोई भी पैसा बैंक को नहीं देना है, आप फ्री में जीरो रुपए देकर के अपना जो खाता है उसको आप फिर से एक्टिवेट करा सकते हैं। जिस दिन से एक्टिवेट होगा फिर से आपको नई सर्विस है जो भी, वहां से आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। पिछले दिनों में क्या हुआ क्या नहीं हुआ उसका बैंक आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लेगा। चार्जेस लेगा कौन से, मैं आपको बता दूं, अगर आपके खाते से कोई लोन चल रहा है, कोई किस्त जाती है, कोई क्रेडिट कार्ड है, कोई पेमेंट ओवरड्यू है, तो उसका पैसा तो आपको देना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने खाता मेंटेन नहीं किया है, उसका अगर पैसा माइनस में होता है तो उसका आपको कोई भी पैसा नहीं देना है। और आरबीआई ने बैंकों को यह भी बोला है, अगर कोई व्यक्ति दो साल से तीन साल से खाता इस्तेमाल नहीं कर रहा है तो आप कोशिश कीजिएगा उससे पहले उसको जो भी है अपनी तरफ से एसएमएस कीजिए, ईमेल कीजिए, उसके घर पे लेटर भेजिए, जिससे कि उनको पता लगे कि उनका खाता बंद होने वाला है और जो कस्टमर है वो जल्द से जल्द आके अपने खाते को चालू कराए। और अगर बैंक का ऐसे करने के बाद भी कस्टमर का कोई जवाब नहीं आता है तो बैंक ने एक ऑप्शन और रखा है, उसके खाते में जो भी नॉमिनी वगैरह हैं उनको संपर्क करें और उनको बताए कि आप इनके खाते में नॉमिनी हैं, आप इनको बोलिए इनका जो खाता है वो बंद होने वाला है, इन्होंने काफी टाइम से कोई भी लेन देन नहीं किया है। तो इस तरीके से आरबीआई की जो नई नई गाइडलाइन है वो हमेशा से हम लोगों के लिए बेनिफिट में रहती हैं। तो देखिए, इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया है आप कितने टाइम तक अपने खाते को इस्तेमाल नहीं करेंगे, कोई भी लेन देन नहीं करेंगे, सरकारी पैसे को छोड़ करके आपका जो खाता है वो दो साल के बाद आपका खाता यहाँ पे फ्रीज हो जाएगा। मैंने आपको बता दिया है आपको कैसे खाता चालू कराना है, चाहे आपका खाता माइनस में हो चाहे आप उसका पैसा हो। अगर आपके खाते में कोई पैसा डाला हुआ है चाहे कितना भी हो, आप उसको यूज करें या ना करें, बैंक आपको ब्याज देगी, आपकी ब्याज नहीं रुकेगी। केवल केवल आपको जो केवाईसी है वो केवाईसी का आपको डॉक्यूमेंट देने के बाद आप अपने खाते को फिर से यहाँ पर स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। वीडियो देखने के बाद अगर आपको फिर भी कुछ समझ में नहीं आया हो, आपका कोई डाउट हो, आपको कुछ पूछना है, तो आप बेझिझक होकर के हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमसे आपकी जो भी मदद होगी हम आपकी हमेशा से मदद करने की कोशिश करेंगे। हम उम्मीद करते हैं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चैनल पे अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कीजिएगा। वीडियो आप लोग कहां से देख रहे हैं आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।